नमस्कार, आप सभी के लिए लेकर के आ गया हूं आज मैं BSTC EXAM 30 AUGUST को होने वाली है, उसके लिए 30 महत्वपूर्ण प्रश्न। अंतिम मौका इन्हें याद करें और 15 दिन में मात्र सिलेक्शन पाएं। आपको रोजाना यहां पर वीडियो मिलेगी REASONING और आपको GK की, आपको ENGLISH के सारे सब्जेक्ट की आपको तैयारी करवाई जाएगी। मात्र 15 दिन में आप सिलेक्शन कैसे लेंगे इसके ऊपर हम चर्चा करेंगे और आपको आज के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न जो है बताने वाला हूँ। और अपने जितने भी दोस्त हैं उन तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाएं और इन 30 प्रश्नों को बिल्कुल रट लीजिएगा। दोस्तों मैं आपको कुछ प्रश्न ऐसे बताऊंगा जिन्हें बिल्कुल रट लीजिए, बहुत ही ज़रूरी प्रश्न है। और चलिए शुरू करते हैं आज के इन प्रश्नों से। यदि आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है, बस ये पढ़ लीजिए, मात्र आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा, 2 महीने 3 महीने से लॉकडाउन ऐसे निकाल दिया, बस आपके पास अंतिम मौका है, इसे ना गंवाएं। चलिए शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न से। प्रश्न संख्या 1 है, सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? माउंट आबू, फलोदी, समगांव, पोखरण। सही आंसर क्या होगा वो कमेंट में कर देना। सभी का सही जवाब हो जाएगा माउंट आबू सिरोही में है। कहाँ पर है दोस्तों? सिरोही माउंट आबू, याद रखना है, जिला पूछ लिया जाए आपसे तो सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है माउंट आबू। अगला प्रश्न है, न्यूनतम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? माउंट आबू, फलोदी, समगांव, पोखरण। बिल्कुल सभी का आंसर आना चाहिए यहाँ पर, बिल्कुल इसको तो गलत समझ ही लीजिएगा क्योंकि माउंट आबू तो हो ही नहीं सकता। उसके अलावा 3 ऑप्शन आपके पास बचे हैं, इनमें से आपको आंसर देना है। तो समगांव हो जाएगा। क्या हो जाएगा? समगांव न्यूनतम वर्षा वाला स्थान है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 3, सर्वाधिक शुष्क स्थान है। सर्वाधिक शुष्क स्थान समगांव, फलोदी, माउंट आबू, डींग। इसका सही जवाब हो जाएगा फलोदी। फलोदी सही आंसर है, ऑप्शन ब। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न संख्या 4, सेवण घास पाई जाती है जोधपुर, जालोर, जैसलमेर, बीकानेर। आपका आंसर होगा जैसलमेर। जैसलमेर सही आंसर है। सेवण घास कहाँ पर पाई जाती है? जैसलमेर में पाई जाती है। क्वेश्चन संख्या 5 है, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान AFRI कहाँ है? बीकानेर, जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर। सही जवाब होगा सही जवाब क्या है फटाफट से कमेंट कीजिएगा। सही जवाब है जोधपुर। क्या हो जाएगा? जोधपुर। शुष्क वन अनुसंधान संस्थान, यानी कि आपको शॉर्ट में पूछ लिया जाए कि ए एफ आर आई कहाँ है, तो सही जवाब हो जाएगा जोधपुर। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या छः है, किस जिलों के समूह में अधिकतम वनों क्षेत्रों पाया जाता है? किस जिलों के समूह में अधिकतम वन क्षेत्रों पाया जाता है? बारां, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, भरतपुर, झालावाड़, कोटा, करौली, सिरोही, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, धौलपुर, राजसमंद। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बारां, उदयपुर और चित्तौड़गढ़ में पाया जाता है। इन समूह में सबसे ज़्यादा जो वन क्षेत्र है वह। तो अगला प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सात की। प्रश्न संख्या सात है, अमृता देवी पुरस्कार किस जिले से संबंधित है? किससे संबंधित है दोस्तों? सॉरी, अमृता देवी पुरस्कार किससे संबंधित है? तो किससे संबंधित हो जाएगा? इसका बिल्कुल सही जवाब होगा आप लोगों का द ऑप्शन वन संरक्षण से। तो आप सभी लोगों को पता होगा कि अमृता ने जो देवी है उसने केजड़ी वनों के लिए तीन सौ लोगों ने एक साथ बलिदान दे दिया था, तो उसी कारण आप सभी को पता हो गया होगा। बिल्कुल सही आंसर इसका वन संरक्षण। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आठ प्रश्न, टाइगर के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय उद्यानों की स्थिति है कहाँ पर है? सही बताइएगा। तो प्रश्न संख्या आठ का सही जवाब है सरिस्का एवं रणथंभौर। सरिस्का आपने नाम सुना होगा, सरिस्का बाघ रिजर्व और रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, rajasthan के किस जिले में नेशनल वुड फोसिकस पार्क स्थित है? दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तीस के तीस प्रश्नों को रट लीजिएगा और आपको कल भी बताऊंगा, परसों भी बताऊंगा, यानी कि आपका तीस अगस्त तक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो भी प्रश्न होंगे, GK REASONING वगैरह सब सब्जेक्ट के, HINDI ENGLISH के सभी के ध्यान से पढ़ लेना, बस इनको केवल और केवल इनको पढ़ना है। सही जवाब दे दो। Jaisalmer national wood forces park कहाँ पर है? जैसलमेर में। अगला प्रश्न है, सुनहरा त्रिकोण दिल्ली आगरा जयपुर पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान है। सुनहरा त्रिकोण दिल्ली आगरा जयपुर पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान है, कौन सा? दरा, मरुद्यान, घना पक्षी विहार, केला देवी, रणथंभौर। सही जवाब होगा इसका घना पक्षी विहार केवला देवी। राइट आंसर हो जाएगा आपका दसवें प्रश्न का। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं ग्यारहवें की। जवाहर सागर अभ्यारण्य स्थित है। जवाहर सागर अभ्यारण्य स्थित है।
कोटा में। क्या हो जाएगा? कोटा आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, जोजोबा पौधा राज्य में कब लाया गया? जोजोबा पौधा राज्य में कब लाया गया? 1976, 1963, 1955, 1965। सही आंसर होगा द 1965 में लाया गया था जोजोबा जो पौधा है वह। याद रख लीजिएगा, लिख लिख के याद कर लीजिएगा, कुछ भी कर लीजिएगा, रट लीजिए। राज्य का वह उद्यान जो विश्व धरोहर जैव विविधता संरक्षण कार्यक्रम में चुना गया, कौन सा है? बिल्कुल आंसर आना चाहिए, तो हो जाएगा केवला देवी। अगला है, राज्य में सागवान वनों का अभ्यारण्य है। माउंट आबू, सीता माता, सरिस्का, सज्जनगढ़। ब ऑप्शन सीता माता। क्या होगा? सीता माता, ब ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न की बात करें, गोडावन पक्षी की आश्रय स्थल संरक्षण क्षेत्र किस जिले में स्थित है? चित्तौड़गढ़, जैसलमेर, अजमेर, बारां। तो इसका सही जवाब है बारां में है दोस्तों। गोडावन पक्षी श्री गोडावन पक्षी की आश्रय स्थली संरक्षण क्षेत्र बारां जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, rajasthan को पश्चिमी रेगिस्तान को दो समान भागों में बांटती है, कौन सी समरेखा है जो कि rajasthan को दो बराबर भागों में बांटती है? जल्दी कमेंट करो। 25 सेमी रेखा, 26 सेमी रेखा, 50 सेमी रेखा, 34 सेमी रेखा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर बार पूछा जाता है। 25 सेमी जो रेखा है वो rajasthan को दो बराबर भागों में बांटती है। ये मान लो rajasthan का नक्शा है तो इसको दो बराबर भागों में बांटती है। ये कौन सी रेखा है? 25 सेमी रेखा, याद रखना है। यानी कि इधर को बांट देती है और एक इधर। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, कितने सेमी वर्षा रेखा rajasthan को दो समान भागों में बांटती है? दोस्तों क्वेश्चन को दोबारा देख लीजिएगा। rajasthan को पश्चिमी रेगिस्तान को समान भागों में, दोस्तों यहाँ पर पश्चिमी रेगिस्तान की बात की गई है, सॉरी, ठीक है, पश्चिमी रेगिस्तान को दो समान भागों में बांटती है, वो है 25 सेमी। यहाँ पर रेगिस्तान को दो भागों में बांटने की बात की गई है, यानी कि इधर का रेगिस्तान और इधर का रेगिस्तान, इनको दो बराबर भागों में बांटती है, वो 25 सेमी है। और rajasthan को, rajasthan को दो बराबर भागों में बांटती है, उस रेखा का नाम है 50 सेमी रेखा। याद रखना है, दोनों में डाउट क्रिएट नहीं करनी है। पश्चिमी रेगिस्तान को दो बराबर भागों में बांटने की बात की जाए तो 25 सेंटीमीटर और rajasthan को दो बराबर भागों में बांटने की बात की जाए तो 50 सेंटीमीटर रेखा। तो दूसरा प्रश्न यही है कि कितने सेमी वर्षा रेखा rajasthan को दो समान भागों में बांटती है? सही जवाब होगा 50 सेमी।
अगला प्रश्न है, काजरी आफरी राज्य में कहाँ है? काजरी आफरी राज्य में कहाँ पर है? तो यह है जोधपुर में। कहाँ पर है? कौन से जिले में? जोधपुर में। अगला प्रश्न है, सेम की समस्या से सर्वाधिक प्रभावित जिला? जैसलमेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, जोधपुर। हनुमानगढ़। क्या होगा? हनुमानगढ़। अगला प्रश्न है बीसवा, मरु विकास कार्यक्रम कितने जिलों में चलाया जा रहे हैं? मरु विकास कार्यक्रम कितने जिलों में चलाया जा रहा है? पंद्रह, सोलह, अठारह, सत्रह। सोलह जिलों में। कितने जिलों में? सिक्सटीन डिस्ट्रिक्ट में, याद रखना है। अगला प्रश्न है इक्कीसवां, मरु विकास कार्यक्रम कब शुरू हुआ? कितने जिलों में चलाया जा रहा है वो मैंने बता दिया, सोलह जिलों में। कब शुरू हुआ ये भी आप लोगों को बताना है। 1977 से 1978 में चलाया गया, 1977 याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, राज्य में छपनिया अकाल पड़ा, तो राज्य में छपनिया अकाल कब पड़ा ये आपको बताना है। 1956 विक्रम संवत, 1956 हिजरी, 1956 संवत, 1956 क्या होगा? तो बिल्कुल इसका आंसर आना चाहिए सभी का, मुझे विश्वास है, क्योंकि अभी क्या चल रहा है, विक्रम संवत चल रहा है। तो आप सभी का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा इसमें डाउट होती है, हिजरी लगाएं, ईस्वी लगाएं और या फिर ऐसे ही छोड़ दें, ऐसा क्वेश्चन डाउट क्रिएट करता है, तो आपको सभी को याद रखना है, विक्रम लगाना है। अगला प्रश्न है तेईसवां, राज्य में कुल वन्य जीव अभ्यारण्य हैं तैंतीस, छब्बीस, पंद्रह, बीस। सही जवाब है। तो राज्य में कुल जो वन्य अभ्यारण्य वन्य जीव वह है ट्वेंटी सिक्स। अगला प्रश्न है, राज्य में आखेट निषेध क्षेत्र है छब्बीस, तैंतीस, पंद्रह, बीस। तो राज्य में आखेट निषेध क्षेत्र है तैंतीस। कितना? तैंतीस, थर्टी थ्री। अगला प्रश्न है दोस्तों, पांच प्रश्न और बच रहे हैं, उनको ध्यान से जरूर देखना। माचिया सफारी पार्क कहाँ है? जयपुर, कोटा, जोधपुर, जैसलमेर। माचिया सफारी पार्क कहाँ पर है? वह है जोधपुर में। कहाँ पर? जोधपुर में। अगला प्रश्न है, अमृता देवी का संबंध है, तो सभी को पता होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको मैंने अभी हाल ही में भी बताया था, जालौर, नागौर, खेजड़ली, शाहपुरा। तो बिल्कुल इसका आसान जवाब होगा खेजड़ली। तो दोस्तों अमृता देवी से यदि वृक्ष का भी संबंध पूछ लिया जाए कि कौन से वृक्ष से है, तो खेजड़ी वृक्ष वृक्ष से है। और उसके गांव कौन सा है, कौन से गांव से है, तो खेजड़ली गांव से।
अगला प्रश्न है सत्ताईसवां, राज्य का सबसे बड़ा उद्यान है? सरिस्का, रणथंभौर, मधु मरु उद्यान, दरा। सभी का जवाब क्या हो जाएगा? मरु उद्यान। राज्य का सबसे बड़ा उद्यान कौन सा है? मरु उद्यान। अगला प्रश्न होगा, राज्य का सबसे छोटा अभ्यारण्य कहाँ है? जालौर, सज्जनगढ़, सरिस्का, दरा। जवाब है सज्जनगढ़। क्या होगा? सज्जनगढ़। अगला प्रश्न है, राज्य में कितने मृग वन हैं? राज्य में कितने मृग वन हैं? मृग वन आठ, सात, नौ, दस। क्या होगा? सात। सात मृग वन है राज्य में। अगला प्रश्न है, राज्य में कुल चिड़ियाघर है? कितने चिड़ियाघर है? जल्दी कमेंट कर दो। तो पांच चिड़ियाघर है राज्य में। तो आपको मैंने तीस परसेंट करवा दिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। कल भी आपको मैं तीस परसेंट करवाने वाला हूं। साथ ही में आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे, मैं REASONING की क्लास लाऊंगा, HINDI की क्लास लेके आऊँगा, आपके लिए ENGLISH की क्लास और आपके लिए सारी शिक्षण अभिरुचि की क्लास और भी जितनी भी आपके सारे सब्जेक्टों की मैं पूरी क्लास करवाने वाला हूं। जितने भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि बार बार में रिपीट होते हैं या जिनके आने की संभावनाएं सबसे ज़्यादा है इस बार पेपर में, जिससे आपको अच्छी कॉलेज मिल सके, वो सारे प्रश्न मैं आपको करवाऊंगा। इसलिए हमारा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें और अभी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। मुझे नीचे तुरंत कमेंट करें आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद मित्रों, जय हिंद, जय भारत। सभी को बेस्ट ऑफ लक। बस आपके पास कुछ दिन बचे हैं, इनमें तैयारी कर लो, इंजॉय को छोड़ दो बस। अब मात्र आपने कोई नहीं, कुछ नहीं पढ़ा अभी तक पूरे लॉकडाउन में, आपने सब कुछ ऐसे वेस्ट कर दिया। कोई बात नहीं है, अभी भी अपने पास अंतिम मौका है, अंतिम मौका को बिल्कुल नहीं गंवाना है। धन्यवाद।